नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Z naam wale log एवं M Naam Wale Log यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, क्योंकि यह वीडियो Z naam wale log एवं M Naam Wale Logo के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें। मित्रों, Z naam wale log एवं M Naam Wale Log यदि किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो अपने आपसी जीवन में एक दूसरे के बहुत ज़्यादा विपरीत होते हैं, क्योंकि इन दोनों का अपने अपने जीवन के प्रति दृष्टिकोण एक दूसरे से अलग, एक दूसरे से भिन्न होता है। दोस्तों, आपको बता दें कि Z naam wale log बहुत ज़्यादा सटीक विचारक होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी एवं आत्म अनुशासित होते हैं। लेकिन मित्रों, यदि M नाम वालों की बात करें तो M Name Wale Log हमेशा अपने जीवन में सुर्खियों में बने रहना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में अपनी तारीफ सुनना, अपनी प्रशंसा सुनना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। एवं इसके अलावा M नाम वाले कुछ लोग बहुत ज़्यादा अभिमानी, बहुत ज़्यादा घमंडी होते हैं एवं M नाम वालों के इस स्वभाव के कारण इन दोनों के बीच में आपसी मनमुटाव बहुत ज़्यादा होता है। मित्रों, Z naam wale log एवं M Naam Wale Log इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें, साथ में इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे।